नमस्कार साथियों बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने परिबार PVR इस्टेडी में इतना सफल बनिये कि लोगों को मोटिवेट करने के लिए आपको दूसरों का नाम न लेना पड़े खुद की हिस्ट्री बता करके आप लोगों को मोटिवेट कर सकें कि मैंने ऐसे ऐसे ये किया और हम सफल हुए जी हाँ बिल्कुल आज है 10 मार्च 2020 यानि कि पूरा हिंदुस्तान होली का तेवार मना रहा है और आप ये कलास देख रहे हैं हो सकता होली के बाद देख रहे हूँ तो साथियों अब्दुल कलाम भीमराव अंबेटकर स्वामी विवेकानन्द और जो भी हमारे आज तक महाफुरूस हुए है मैंने तीन नाम तीन जगा से बताया है इन में से आप लोग इनका अकसर नाम सुना होगा अकसर लोग मोटिवेट करने के लिए नाम गिनाते हैं न लेकिन आप खुद इतनी बड़ी से फलता प्राप्त करिए कि आप पनी इतिहास बता करके आप लोगों को मोटिवेट कर सकें और इसी कोशिस में लगे हैं हम पिछले तीन साल से आप लोगों को जानकारी होगी कि हम होली में घर नहीं जा रहे हैं कुछ आप लोगों का प्यार मिले तो बस हम इसी तरह से आगे बढ़ें और आपको विले के साथ साथ चलना है आज हम सीखेंगे भिन वा दसमलो संख्या को संख्या रेखा पर परदर्सित करना साथियों ये थोड़ा सा सोचने में कठिन लगता है करने में मज़ा आता है ठीक ना तो चलो पूरा हमारे साथ देखना बहुत मज़ाएगा देखिये संख्या रेखा नाम सुन करके आपको बड़ा आजीब सा लगता है ये कोई हुआ नहीं कटने वाला बस आई से खीचलो प्यार से किसी सीधी बनेगी किसी तोड़ा टेर्डी बनेगी रेखा और रेखा खंड क्या होता है इसके लिए आप देखिये हमारा अगला वीडियो हो सकता है ये वीडियो जब खतम होने लगेगा तो इंडी स्क्रीन में आपको उसकी लिंक मिल जाएगी और डिस्क्रेप्शन में आपको लिंक मिल सकती है तो आप उसे जरूर देखना ने तो नंबर पर संपर्ख करना कुश्चन हमारा है कि 1 अपान 2 को संख्या रेखा पर परदर्शित कीजिए देखो यार संख्या रेखा क्या होती है इसमें बीचों बीच में एक सुनना होता है जिसे मूल बिंदुया और जिन कहा जाता है इसके दाहिनी साइड सभी अंक प्लस होते है बाहिन साइड सभी क्या होते है माइनस होते है तो यहाँ पर यह वन और यहाँ पर क्या है यह दो समझते जाना और चलो छोटा छोटा लिखते है इधर साइड में यह माइनस वन और इधर साइड में ये माइनस दो ये ऐसे इन पे नमबर है अभी ध्यान से समझना बिल्कुल टेंसन मत लेना यार आने की गारंटी होगी आये गनी तो जाये गगा अब देखो क्विश्चन क्या कहता है क्विश्चन ये कह रहा है कि 1 अपांट 2 ये आला गलग संख्या है ये भिनने सब आला गलग है इनमें 3 क्विश्चन बनेगे आला गलग इनको दिखाना है चाहे तो एक कमें दिखा दो समझो 1 अपांट 2 को इस संख्या रेखा पर दिखाओ अब यार ये सोचो अगर एक बोला होता तो हम दिखा देते माइनस एक ये है दो बोलता तो हम दिखा देते दो यहाँ है अगर कहा होता कि संख्या रेखा पर तीन को परदर्सित करो तो हम यही दिखा देते ये लो तीन यहाँ है ना मतलब बना देते ये देखो तीन है लेकिन ये तो ये एक बटा दूई कहे रहा है अब ये तो इसमें कहीं है नहीं तो यही थोड़ा फ़ दिमाग लगाना है बस छोटा सा दिमाग लगाना है चलो देखो ये बता एक्चूल में जो वन अपांटू है ये इन में से किसी के बीच में तो होगा ऐसा तो नहीं कहीं से गीरा है ये दूसरे देश से आया है देखो इधर इसको ऐसे समझ सकते हो जब इसे आप दस सामलों में बदलोगे तो 0.5 आएगा देखो अब आपके दिमाग में आ रहा होगा 0.5 आया ना यहां से ये असपर्ष्ट होता है कि ये एक से तो कम है पक्का एक से कम है लेकिन 0 से ज़्यादा है क्योंकि 0.5 है इसका मतलब ये confirm हो गया कि एक और किसके बीच में है 0 और 1 के बीच में है तो यार ये 0 और 1 के बीच में है 0 और 1 के बीच में है 1 और 2 के नहीं 0 और 1 के बीच में लेकिन अब इसमें एक और भी जंजट्ट है, वो जंजट्ट कौनसा है आप लोग ध्यान से देखना, वो ये है कि इसमें होगा कैसे और कहाँ होगा और इसे हम कैसे दिखाएंगे, तो देखो, जतना नीचे हर रहेगा, जैसे इसमें 2 है न, पहले तो यह confirm करना कि यह किसके किसके बीच में होगा जैसे हम यह जान गए कि जीरो और एक के बीच में होगा तो अब हम इसके बीच के भाग को उतने पार्ट में बाटेंगे जितने पार्ट में यह मतलब जितना यहां लिखा रहेगा दो है तो इसके बीच के भाग को दो बराबर भाग में बाटेंगे तो यह मैंने यहाँ पर एक बिंदू रख दिया अब यह देखो इसके दो भाग हो गए एक जीरो और इधर वाला खाना और एक और इधर का दो हो गया न और जहाँ पर यह मैंने रखा है यहीं पर होगा आपका एक बटा दो बट समझ में आ गई ना तो फटा फटा आप लोग वीडियो को तुरंद लाइक कर दो जल्दी से भी न देर करे हुए जल्दी से करिए तुरंद लाइक करिए और फिर आगे बढ़ते हैं हम लोग देखते रहना बस जाना नहीं कहीं चलिए ये तो हो गया हमारा एक छोटा सा कुश्चन दूसरा ये अब मुसीबत है कि वन अपान थिरी कहां होगा भाई साब किदर से आया ये कहां जाएगा देखो वन अपान जो थिरी है पहले इसके बारे मैं समझो कि इसके बीच में होगा अब इसे हमें दसमलों बदलना नहीं आता तो हम एक में भाग करेंगे तीन से उपर हम दसमलों बढ़ाके यहां जीरो उतारके तीन बार ले जाएंगे फिर नव आएगा और फिर किता आएगा एक 0 मतलब कहने का 3-3-3 बार बार आता जाएगा लेकिन यहां से यह confirm होता है कि 0 दसामलो 3-4 लगभग में इसे लिख सकते हो आप सार्था कंक और कोटिमान अगर पढ़े हो तो जानते होंगे इसको लगभग में इतना लिख सकते हो हमें बस यही confirm करना था कि यह किसके बीच में है तो यह भी 0 और 1 के बीच में है 0 और 1 के बीच में है बात समझ में आई न ठिक अब देखो 0 और 1 के अगर बीच में है तो अब इसको मिटा दें अब इसके लिए कारे करें इस पर ध्यान से समझ ना तो अब हमारा यह को इस्टन नहीं पर हो गया, खतम इसे आप लिख लिए हो तो बना लो जल्दी से, नहीं तो फिर हम मिटा रहें, क्योंकि इसको दिखाने के लिए हमें इसका सिस्टम चेंज करना पड़ेगा थोड़ा से, तो हो गया, देखो चलो, अब एक बटा तीन को द तीन है न, तो इसको तीन बराबर भाग में बांटोगे, एक ये लो, कितने बराबर भाग में बांटोगे, तीन बराबर भाग में बांटोगे, बात समझ में आई न, तो देखो कितना हो गया, ध्यान से समझो, तीन बराबर भाग में हुआ कि नहीं अभी ये, एक दूई, 3 भाग में हो गया तो अब समझना यहीं से चलेंगे आगे से देखो 1 2 3 ना तो 1 वटा 3 कहा होगा सोचो कहा होगा एक बता 3 का मतलब क्या होता है थीक है अब ध्यान देना यहाँ पर देखो हम कोसिस करेंगी कि कि आपको सब कुछ क्लियर हो हमने क्या कहा इसको तीन बराबर भाग में बांट दो मैंने बांट दिया अच्छा चलो सोचो एक छोटा सा इधार एक्जाम पर ले ले हम एक बटा तीन को हम आपको समझा दें कि एक बटा तीन मतलब होता क्या है जैसे यह आप यहां पर देख तो यह दिख रहा है अब देखो इसको तीन भाग में पहले बांटो बराबर बराबर जैसे मानलो तीन भाई है चलो अब इनको तीन हिस्सा मतलब बन गया है एक को कितना आएगा बताओ भाई एक को इतने तो आएगा ना मतलब यह क्या है एक बटा तीन भाग है अब समझ म तो जब यहाँ पर इसी तरह से हमने संख्यारे का पर तीन भाग किये हैं एक दूइ तीन, तो एक बटा तीन कहा होगा, एक बटा तीन हमारा, इसी पर तो होगा one अपान थ्री, पाद समझ में आई ना? समझ में आई? तो ये हो गया कि अवान अपान 2 इस्से तरह से अभि मने आपको one upon two बताया था अगर one upon seven को हम denote करेंगे इसका मतलब यह हुआ कि एक भाग के साथ टुकड़े करने है मतलब अब जैसे यह देख रहे हो इसके साथ भाग करो तो साथ भाग मतलब जान रहे हो जैसे zero और one के बीच में चोटे चोटे साथ पार्ट करेंगे बरावर बरावर तब वहाँ पर इसको denote करेंगे जिनको लिखना इसको बनाना जल्दी से फट से बना ले तुरंद जल्दी करें हमारी कोशिस है कि आपको एकड़म क्लियर समझ में आ जाए मिटा रहे हैं इसको हम रोक करके स्क्रीन साथ ले लो तुरंद और वीडियो को लाइक निके तो तुरंद कर दो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को आन करना जिसके आप मेत को आसानी से घर बैठे बिल्कुल फ्री सीख सकें अब देखो अगला एक बटा साथ को संख्या रेखा पर निरूपित करना बहुत ध्यान से देखना वन आपान सेवन को हम संख्या रेखा पर कैसे दिखाएंगे देखो यार इसका मतलब यह होता है भाई साब नीचे दिख रहा की नहीं इसका मतलब यह होता है कि कोई वस्तू है जिसके हम साथ टुकडे कर रहे हैं मतलब साथ पार्ट कर रहे हैं साथ पार्ट कर रहे हैं देखो जैसे मानलो कि हमारे पास चॉकलेट है और हमें एक स्कूल में टीचर है हमें साथ स्टूडेंट को बांटने हैं चॉकलेट एक ही है लेकिन साथों बच्चों को देने हैं तो क देखो इधर यह हो गया दो टुकड़े हो गए ना तीन हो गए चार हो गए पांच छे साथ देखो थोड़ा बड़ा हो गया लेकिन समझना कि यह बराबर बराबर साथ टुकड़े होने चाहिए ठीक ना तो अब देखो बराबर बराबर साथ टुकड़े करने है तो मैंने कर अब एक को कितना मिलेगा जल्दी बताओ एक को कितना मिलेगा भाई एक को इतने तो मिलेगा साथ टुकड़े की हैं तो इतना ही तो एक को मिलेगा न यह क्या है यह इस टोटल चॉकलेट का एक बटा साथ भाग है बात समझ में आई तो यह क्या है वहना पांच सेबन भाग है क्यों Lakshmi क्यों कि एक चॉक्लियट सा सेबन क्यों क्यों कि इसके सेबन टूप्ले हुए है तो उसी तरह से ए संख्या पद्धती वसफव robi जो संख्या रेखापर हम डीनोड करेंगे वनपान्सेबन को कहां होगा यह जीरो के बाद में ये पहले वाले बिंदू पर होगा यानि कि वहना पांच से बने हाँ होगा बात समझ में आई ना तो यह होती है पूरी कहानी संख्या रेखा पर कैसे बिन्नों को पर दर्सित करते हैं आप समझ चुके होंगे तो साथ ही हो दस मिनट के इस वीडियो में हमने आपको कोशिस किया कि सारे कांसेप्ट किलियर हो जा को सफल बनाया जा सके हमने यही उद्देश से आज इस परमुक वीडियो को बनाया इस टॉपिक को मैंने रोंक के रखा हुआ था तो आप लोग करेंगे ना बहुत अच्छे हैं आप सब करेंगे जरूर पूरी उमीद है और चैनल को सब्सक्राइब करके रखना और बिल्क